कार्तिक माह के सुक्ल पक्ष की एकादसी को भगवान सरी हरी विष्णु योग निद्रा से जाकते हैं और जिसके बाद चार माह से रुकेवे सभी मांगली कारे भी सुरू हो जाते हैं भगवान बिश्णु आसार सुक्ल एकादसी को चार माह के लिए योग नित्रा में जाते हैं और देव जागरन यानि देवोत्थान एकादसी के दिन वो जगते हैं कहते हैं इससे मोक्ष की प्राप्त होती है अगर आप इस एकादसी का बरत रखते हैं इस बार देवोत्थान एकादसी बहुत खास समय में आई है मूर्त में आई है चुकि देवोत्थान एकादसी वाले दिन निरजल बरत या फिर केबल लिक्विड यानि की जैसे सर्वत है जूस है चाय है ये पीकर अगर आप रहते हैं उपास करते हैं तो जादा अच्छा रह सकते हैं एक बेला सातिक आहार लेकर भी आप कर सकते हैं तो भगवान विश्णु अपने इश्ट देव की उपाशना करें और तामसिक आहार तो बिल्कुल भी ना खाएं जैसे प्याज लहसन मांस मदीरा बासी खाना इस दिन ओम नमो भगवते वासु दिवाय का जितना ज और साथ ही भगवान के चरंचिन भी बनाएं और इसको बाद में रात में ढग दिया जाता है और सुबह उठाया जाता है उठो उठो वासु देव उठो उठो तो इस दिन एक सिक्क्य का प्रियोग किया जाता है जो आपके जीवन की मुस्किलों को दूर करेगा सबसे पहल रख लीजेगा हर व्यक्ति धन के लिए सुबह से रात तक भागता रहता है और आजकल के समय में महंगाई इतना है कि आपको अगर कितना भी कमा लें तो कम ही पड़ जाता है लेकिन एक छोटा सा प्रियोग जो सिक्क्य का प्रियोग है अगर आप करते हैं तो आपके जीव हैं तो पैसे पांचों उंगली से पकड़ कर लीजिए तो बरकत बनी रहेगी क्योंकि सभी नो के नो ग्रह का साथ आपको मिलेगा उस धन को बढ़ाने में बरकत देने में कोई विवेक्ति आपको दो उंगली से पकड़ कर पैसे देता है तो वह पैसे आपको बरकत नहीं इसलिए कोशिस करें, जिनसे आप पैसे ले रहे हैं वो भी सभी उंगली से पकड़ के ही आपको पैसे दे और आप भी सभी पांच्छों उंगली पकड़ कर ही पैसे लीज़े तो ये तो थी simple सा प्रयों दूसरा आप कोशिस करें कि जैसे कि सिक्का कॉइन जो होता है वह जब भी आप किसी को कोई नेग देते हैं तो 11 21 ऐसे दें सिर्भ 10 दे दिए 20 देदिए 50 दे ऐसे मत दीजिए और कभी कभी क्या होता है एक कसी का नहीं है तो आप 2-2 का दे देते आपको लगता है धन कम पड़ गया एक छोटा सा काम कीजिए एक सिक्का ले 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 अब इस सिक्के के साथ आपको एक लॉंग चाहिए और एक लाल रंग का कपड़ा अब इसको मा लक्षमी के सामने कपड़े पर लॉंग और सिक्का रखकर रखते हैं यह प्रियोग आप किसी स्थान पर यह पर्स में रख ले बरकत होने लगती है दूसरा कि कई बार होता है कि आप के जीवन में धन की मुस्किलें ज्यादा परिसान करती है तब आप एक सिक्का ले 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 अब इस सिक्के पर आप अपने नाम का पहला अक्षर लिखें सिंदूर से भी लिख सकते हैं लाल रंक के पेंट से नेल पॉलिस तो आपके घर में होगा उससे भी लिख सकते हैं अपने नाम का पहला अक्षर अब हिंदी में इंगलीस में आप किसी भी भासा के लोग हैं अपने भासा के नुशार लिख ले अब अपने घर की छत पर जहां पानी का टंकी है ना उसके उपर रख दे नाम का पहला जो अक्षर लिखा है आपने वो आस्मान की तरफ होगा सिक्के पर जो लखा है आपने और रात भर चंद्रमा की छाया में रहने दे फिर अगले दिन सुबएस को उठा कर अपने पर्स में रख ले जब तक ये सिक्का आपके पास है आप देखि की चावल अक्षज इसको कहते हैं और एक सिक्का इसको बांध कर अपने उपर से साथ बार उल्टा वार ले या तीन बार और कहीं भी पीपल के नीचे रख दे बिना पीछे मुरे घर आ जाए आपका कर्ज बड़ा से बड़ा कर्ज उतर जाएगा अगर धन की मुश्किल ज किया होगा दिया ले ले दीपक में एक स्वेस्तिक बनाते हैं सिंदूर से अब उसमें पानी रख दे और एक शिक्का रख दे और अगले दिन पानी को आप पौधे में डाल दें, इस कलस को आप सुरक्षित रख लें, सिक्का को उठा कर अलग से रख दें अगले दिन इसको भी फिर से करें, यानि कि जैसे कि आपने आज किया तो कल भी करें, ये परियोग लगातार पांस दिन कीजेगा बाद में सिक्के को समाल के धन के अस्थान पर रख लिजेगा, बरकत बढ़ा देता है और एक चीज, घर में चाहते हैं कि अस्थाई लक्ष मी हो बास, तब आप अपने घर में एक मिट्टी के बरतन में, मिट्टी का कलस में या आपके घर में मिट्टी का बरतन नहीं है तो एक दीपक ले लें उसमें चाबल और दुर्वा घास रखें और एक सिक्का रख दें सिक्का को चाबल से कभर कर दें मिट्टी के दीपक मियाद के नया दीपक लीजेगा और इसको लाल रंग के कपड़े से बांध कर अपने घर के उत्तर पस्चिम दिसा में रख दें संभाल कर धन बढ़ता चला जाएगा धन की कमी ही नहीं होगी मा लक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए एक छोटा सा काम कीजिए आप अपके घर में अगर चांदी का प्लेट है तो अच्छी बात नहीं तो आप एक प्लेट ले लें और इसमें एक सिक्का रखें और इसके उपर चाबल के कुछ दाने रखें और इस बरतन को आप अपने घर के पुजा स्थान पे रख दें यानि कि प्लेट के उपर आपको सिक्का रखना है चाबल के कुछ दाने रखना है और कुम-कुम से पुजा वेगरा करें और इसी प्लेट में जब भी आपको कुछ खास काम के लिए जाना हो काला तिल इसको बांधे काले कपड़े में और अपने उपर से तीन बार या पांच बार उतार ले और ले जाकर कहीं भी पीपल के नीचे रख दे सनी समंधी जो भी दोस होगा वो समाप्थ हो जाएगा तो ये किसमत बदलने वाले टोटके हैं जो आपके जीवन की हर मुस्कि चाति थी हो या बुदवार का दिन हो उस दिन एक छोटा सा काम कीजिए आप जब गनेश जी की पुजा करते हैं तो एक सिक्का और एक सुपाडी गनेश जी को अर्पित कर दें और जब भी किसी खास काम से जाएं तो जो सुपाडी है शीका गनेश जी के पास नहीं दे उस वैसे में आप कलस वाला उपाय कीजिएगा जो हमने कहा कि मिट्टी के कलस में आप स्वस्तिक बनाईए और एक सिक्का रख दीजिएगा धन की बरकत होती है उससे हमेशा ही रखे रहें तो वो भी और अच्छा रहेगा वैसे पुजा स्थान पर आप चावल और दुर्वा के साथ सिक्का जगर अगर रखते हैं तो वो आपके खुशियों में चार चांद लगाता है यह परियोग आपको एकदम से धन की मुस्किल से बाहर निकाल लेगा लेकिन अगर आप सिब जी के मंदिर में पूजा करते जाते हैं और सिब जी को पूजा करने के बाद दक्छिना सिक्का डाल कर ही जलाएं और यह सिक्का रूज आप डालिएगा नकात्मक उर्जास माप्त होगी और अच्छे अबसर जीवन में मिलेंगे जो आपके जीवन की हर मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा और आप चाहते हैं कि नौकरी बैपार में खूब आपकी तरक्की ह तो तब ऐसे में आप क्या करेंगे एक लाल रंग का कपड़ा में आप एक सिक्का बांद कर अपने धन के अस्थान पर रख दें और इस सिक्के को कभी खर्च मत कीजिएगा और हमेशा ही सनीवार के दिन आप गरीबों को खाने पीने के वस्तु का भी दान कर सकते हैं किसी अमवस्य को भी कर सकते हैं अगर भाग साथ ना दे तो अपने पर्स में एक मोर पंक और एक सिक्का हमेशा रखिए भूला भुआ भाग भटका हुआ भाग भी आपके पास आ जाएगा विसेस मनो कामनाओं की पूर्ती के लिए साम के वक्त तुलसी विवाह के बाद आप ए किनों में आपकी मनो कामना पूर्ण हो जाएगी तब हल्दी और लॉंग छोड़ दे और सिक्का उठाकर पास के मंदिर के दान पेटी में डाल दें इस दिन सिक्के का एक चोटा सा प्रियोग किया जाता है अगर आपकी कोई कीमती वस्तु को गई है तो एक साधा या कोई भी कलर का रुमाल ले लें उसमें बीच में एक सिक्का रखें अब चारो कोना रुमाल का एक दूसरे से बांद दें और फिर इसको आप भगवान के पास छिपा कर रख दें जब आपको वस्तु प्राप्त हो जाए तो सिक्के को आप निकाल कर मंदिर में दे दें और अगर प्रियोग जीवन की मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा जीवन की जो कठिटाईयां है उनसे बाहर निकालेगा और अब तो सुमंगल का रहे होंगे तो आपके जीवन